दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि subject And Predicate किसे कहते हैं। दोस्तों, जो हमारा सेंटेंस होता है वो मुख्य रूप से दो भागों में बटा होता है, यानी कि मुख्य रूप से एक वाक्य जिसे हम english में सेंटेंस बोलते हैं वो दो भागों में बांटा जाता है। जो हमारा पहला है subject और दूसरा हमारा है predicate. तो दोस्तों, सबसे पहले हम जानेंगे कि subject क्या होता है, यानी subject किसे कहते हैं। Subject दोस्तों, जिसे हम हिंदी में उद्देश्य बोलते हैं, इसकी डेफिनेशन है कि वाक्य के उस भाग को जिसके विषय में कुछ कहा जाता है subject कहलाता है। यानी कि subject वह कहलाता है जिसके विषय में सेंटेंस में कुछ कहा जाए। आगे दोस्तों हम एग्जाम्पल में जानेंगे कि subject होता क्या है। उसके बाद दोस्तों हम जानेंगे कि predicate किसे कहते हैं। दोस्तों, जो हमारा predicate होता है इसकी डेफिनेशन है वाक्य का वह भाग जो subject के विषय में कुछ कहता है predicate कहलाता है। वाक्य का वह भाग जो subject के विषय में कुछ कहता है predicate कहलाता है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर था कि वाक्य के उस भाग को जिसके विषय में कुछ कहा जाए, यानी कि जिसके विषय में सेंटेंस में कुछ कहा जाए उसे हम subject कहते हैं, और वाक्य का वह भाग जो subject के विषय में कुछ कहे उसे हम predicate कहते हैं। जैसे कि दोस्तों हमारा अगला एग्जाम्पल यहाँ पर दिया हुआ है, आप देख सकते हैं, Ravi sleeps at night. Ravi sleeps at night यानी कि रवि रात को सोता है। तो यहाँ पर आप देखिए रवि के बारे में क्या कहा जा रहा है कि रवि रात को सोता है, यानी कि रवि के बारे में कुछ कहा जा रहा है। हमारा यहाँ पर क्या था कि वाक्य के उस भाग को जिसके विषय में कुछ कहा जाए, यानी कि यहाँ पर रवि के विषय में कुछ कहा जा रहा है कि रवि रात को सोता है, यानी कि रवि के विषय में कुछ कहा जा रहा है, तो हमारा यहाँ पर हो जाएगा रवि जो है यहाँ पर हमारा subject हो जाएगा। और स्लीप्स एट नाइट यहाँ पर कहा गया है कि वाक्य का वह भाग जो subject के विषय में कुछ कहता है, तो ये subject के विषय में क्या कह रहा है कि रवि रात को सोता है, यानी कि ये subject के विषय में प-, ये सेंटेंस बता रहा है इधर का पार्ट, तो ये हमारा predicate हो जाएगा। एंड दोस्तों हमारा अगला एग्जाम्पल है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। हमारा अगला, अगला एग्जाम्पल ये है कि I work hard, I work hard. अब यहाँ पर दोस्तों I work hard यानी कि मैं मेहनत करता हूँ या मैं कठिन परिश्रम करता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों जो मैं है इसके विषय में कुछ कहा जा रहा है, आई के विषय में कुछ कहा जा रहा है, इसलिए यहाँ पर हमारा आई जो हो गया subject हो गया। एंड दोस्तों हमारा वर्क हार्ड जो हो गया यानी कि ये आई के विषय में कुछ कह रहा है, मैं के विषय में, तो यहाँ पर हमारा predicate हो गया। एंड दोस्तों हम अगला एग्जाम्पल देखेंगे। दोस्तों हमारा अगला एग्जाम्पल है कि smoking is harmful, smoking is harmful यानी कि धूम्रपान क्या है, हानिकारक है। अब देखिए यहाँ पर जो धूम्रपान है इसके विषय में कुछ कहा जा रहा है, क्या कहा जा रहा है कि ये हानिकारक है, यानी कि जिसके विषय में वाक्य में कुछ कहा जाता है वो subject कहलाता है। तो हमारा यहाँ पर स्मोकिंग subject हो जाएगा और इस यहाँ पर हार्मफुल है इतना जो हमारा पार्ट है ये predicate हो जाएगा। तो सो दोस्तों आशा करता हूँ आपको subject And Predicate किसे कहते हैं और इसका एग्जाम्पल अच्छी समझ में आ गया होगा। यदि वीडियो और जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड हमारे चैनल को subscribe कर दीजिए। एंड दोस्तों आप हमसे telegram पर भी ज्वाइन हो सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।